इस प्रकार से इंद्र दिति की सेवाएँ करते थे और उनकी थकावट दूर करने के लिए उनके पैर दबाते थे और अन्य आवश्यक सभी सेवाओं द्वारा वह दिति की परिचर्या कर रहे थे। इस प्रकार हे रघुनंदन श्री राम, दस वर्षों में सहस्र वर्ष एक हजार साल पूर्ण होने वाले थे। तब एक दिन दिति अत्यंत हर्ष से भरकर सहस्रलोचन इंद्र से इस प्रकार कहा, हे वीर्यवान, बलवानों में श्रेष्ठ, अब मेरी तपस्या को केवल दस वर्ष शेष रह गए हैं। तुम्हारा कल्याण हो। दस वर्ष बाद तुम अपने होने वाले भाई को देख सकोगे। दिति ने सहस्रलोचन इंद्र से कहा, प्रिय वत्स, मैंने तुम्हारे विनाश के लिए जिस पुत्र की याचना की थी, वह तुम्हें जीतने के लिए उत्सुक होगा। उस समय मैं उसे शांत करूँगी। तुम्हारे प्रति वैर भावना रहित करके भ्रातृ स्नेह युक्त बनाऊँगी। तुम उसके साथ रहकर उसी के द्वारा त्रिभुवन विजय का सुख निश्चिंत होकर भोगना। हे सुरश्रेष्ठ इंद्र, मेरे प्रार्थना करने पर तुम्हारे महात्मा पिता ने एक हजार वर्ष के बाद पुत्र होने का मुझे वर दिया है, ऐसा दिति ने सहस्रलोचन इंद्र से कहा।